ABP News आपको रखे आगे और देश भर से यहां जुटे राष्ट्र भक्ति की उर्जा से ओत प्रोथ NCC कडेट्स आप सभी युवासाथ्यों के बीच जितनी भी पल बिताने का मोका मिलता है एक भवती सुखद अनुभव देता है अभी जो आपने यहां मार्च पास किया कुछ केडेट्स ने पहरा सेलींग का हुनर दिखाया जो यह सांस्कृतिक प्रदर्शन हुआ वो देखकर सिर्फ मुझे ही नहीं आप टीवी के माध्यम से भी जो लोग देखते हुँगे हर किसी को घर्म मैसूस होता हुगा देश के कौने कौने से आकर आपने 26 जनवरी की परेड में भी बहत्रीन प्रदर्शन किया है आपकी इस महनत को पूरी दुनिया ने देखा है हम देखते हैं दुनिया में जिन भी देशों में समाज जीवन में अनुशाचन होता है ऐसे देश सभी ख्षेत्रों में अपना पर्चम लहराते हैं और भारत में समाज जीवन में अनुशाचन लाने की यह बहुत एहम भूमी का NCC बख़ुबी निभा सकती है और आप में भी यह समस्कार जीवन परियंत रहना चाहिए NCC के बाद भी अनुशाचन की यह भावना आपके साथ रहनी चाहिए इतना ही नहीं आप अपने आसपास के लोगों को भी निरंतर इसके लिए प्रेरित करेंगे तो भारत का समाज इससे मजबूत होगा बेश मजबूत होगा साथियों दुनिया के सबसे बड़े यूनिफॉर्म यूत और नाशन के रूप में NCC ने अपनी जो चबी बनाई है वो दीनों दीन और मजबूत होती जा रही है और जब मैं आपके प्रयास देखता हूँ तो मुझे बहुत खुशी मिलती है आप पर भरोसा और मजबूत होता है सौर्य और सेवाभा भारतिय परंपरा को जहां बढ़ाया जा रहा है वहां NCC कड़ेट नजर आता है जहां सम्विधान के पती लोगों में जागरुकता प्रदा करने का अभियान चल रहा है वहां भी NCC कड़ेट दिखते हैं परियावरण को लेकर कुछ अच्छा काम हो रहा है जल सवरक्षां या स्वच्छता से जुड़ा को या भियान हो तो वहां NCC के कड़ेट जरूर नजर आते हैं संकट के समय में आप सभी जिस अधुद तरीके से संगठी तरीके से काम करते हैं उसके उधारन बाकी जगह पर बहुत कम देखने को मिलते हैं बाढ़ हो या दूसरी आपदा बिते वर्ष NCC के के केरेट्स ने मुश्किल में फसे देश वास्यों के राहत और बचाओं में सहायता की हैं कोरोना के इस पूरे कालखन में लाखो लाख कड़ेट्स ने देश भर में जिस प्रकार प्रशासन के साथ मिलकर समात के साथ मिलकर काम किया है वो प्रसंस नहीं है हमारे समिधान में जिन नागरिक करतवयों की बात कही गई है जिनकी हमेंसे अपैक्षा की गई है वो निभाना सभी का दाईत्व है हम सभी इसके साक्षी है कि जब सिविल सुसाइटी स्थानिय नागरिक अपने करतवयों पर बल देते हैं तब बड़ी से बड़ी चुनोतियों को भी हल किया जा सकता है जैसे आप भी भली भाती जानते हैं कि हमारे देश में एक समय में नक्सलवाद माववाद कितनी बड़ी समस्या थी देश के सैंकडों जीले इससे प्रभावित थे लेकिन स्थानिय नागरिकों का करतवयभाव और हमारे सुरक्षा बलों का स्थावरिय साथ आया तो नक्सलवाद के कमर तूटनी शुरू हो गई अब देश के कुछ गिंती के जिलों में नक्सलवाद सिबट कर रह गया है अब देश में न सिर्फ नक्सली हिंसा बहुत कम हुई है लेकिन अनेकों युवां हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास के कार्यों में जुड़ने लगे हैं एक नागरी के तौड़ पर अपने कर्तव्यों को प्राथ्विक्ता देने का प्रभाव हमने इस कॉरोना काल में भी देखा है जब देश के लोग एक जूट हुए अपना दाईत्व निभाया तो देश कॉरोना का अच्छी तरह मुकाबला भी कर पाया साथियों ये कालखन चुनवती पुण तो रहा पर ये अपने साथ अउसर भी लाया अउसर चुनवतियों से निपटने का विजयी बनने का अउसर देश के लिए कुछ कर गुजरने का अउसर देश की चमताएं बढाने का अउसर आत्म निर्भर बनने का अउसर साधारन से असाधारन असाधारन से सर्वस्रेष्ट बनने का इन सब लक्षों की प्राप्ति में भारत की युवाशक्ति की मौमिका और युवाशक्ति का योगजान सबसे महत्वपुन है आप सभी के भीतर भी मैं एक राष्ट सेवक के साथ ही एक राष्ट रक्षक भी देखता हूँ इसलिए सरकार ने विशेश प्रयास किया है कि एन सी सी की भुमिका उसका और विस्तार किये जाए देश की सीमावर्ती और समुद्री किनारों की रक्षा और सुरक्षा से जुड़े नेट्वर्क को ससक्त करने के लिए एन सी सी की भागीदारी को बढ़ाया जा रहा है पिछले वर्स 15 अगस्त को ये एलान किया गया था कि कोस्टल और बोर्डर एरिया के करीब पौने दो सो जिलों में एन सी सी को नया दाइत्व दिया जाएगा इसके लिए लगबग एक लाख एन सी सी कैड़ेट्स को आर्मी नेवी और एर फोर्स ट्रेन कर रही हैं इसमें भी एक तिहाई बन थर्ड हमारी गल्स कैड़ेट्स को टेनिंग दी जा रही है इन कैड़ेट्स का सेलेक्शन सभी स्कूलों और कॉलेजों चाहे वो सरकारी हो प्राइवेट हो केंडर के हो या राज सरकार के हो सभी को इसमें सामिल किया जा रहा है एन सी सी की ट्रेनिंग उसकी शमताओं को भी सरकार तेजी से बढ़ा रही है अब तक आपके पास सिर्फ एक फाइरिंग सिमिलेटर होता था इसे अब बढ़ा कर 98 किया जा रहा है करीब करीब 100 कहां एक और कहां 100 बाइक्रो लाइट फ्लाइट सिमिलेटर उसको भी 5 से बढ़ा कर 44, 44 और रोविंग सिमिलेटर को 11 से बढ़ा कर 60 किया जा रहा है यह आदूनिक सिमिलेटर एंसी सी ट्रेइनिंग की क्वालिटी को और सुधारने में मदद करेंगे साथ क्यों यह आयोजन अभी जीस ग्राउन पर हो रहा है उसका नाम फिल्म मार्सल के एम करियब पाजी के नाम पर है वो भी आपके लिए बड़ी प्रिर्णा है करियब पाजी का जीवन शाहर्य की अनेक गासाओं से भरा हुआ है 1947 में उनके राणनितिक काउशल की वज़ा से भारत को युद्ध में निरनायक बड़त बिली थी आज फिल्मार्शल के एम करियब पाजी की जन्म जैनती है मैं सभी देशवासियों की तरफ से आप NCC के केड़ेट्स की तरफ से उन्हें आदर पुर्वक सर्धांजली अर्पित करता हूँ आप मैंसे भी अनेक साथियों की ये प्रबल इच्छा होगी कि आप भारत की डिफेंस पोर्सिस का हिस्सा बने आप सभी में वो सामर्थ भी है और सरकार आपके लिए अउसर भी बढ़ा रही है विशेश रुप से गल्स केड़ेट्स को मैं आगरे से कहूंगा कि आपके लिए अब ये अउसर अनेक अउसर आपका इंतजार कर रहे है मैं आपने सामने भी देख पा रहा हूँ और आखड़े भी बताते हैं कि बीते वर्षों में एंसी सी में गल्स करड़ेट्स में करीब करीब 35% 35% की बढ़ोत्री हुई है अब हमारी फोर्सीज के हर फ्रेंड को आपके लिए खोला जा रहा है भारत की भीर बेटियां हर मोर्चे पर शत्रू से लोहा लेने के लिए आज भी मोर्चे पर डटी हुई है आपके शावर्य की देश को जुर्रत है और नई बुलंदी आपका इंतजार कर रही है और मैं आपको और आप में बविश्य की आफिसर्स बविश्य के आफिसर्स भी देख रहा हूँ मुझे आध है मैं जब कुछ दो ढ़ाई महने पहले दिवाली पर जेसल मेर की लौंगे वाला पोस्ट पर गया था तो कई यंग अफिसर्स से मेरी मुलाकात हुई थी देश की रक्षा के लिए उनका जज़बा उनका होसला उनके चहरे पर दिख रही अदम में इचा सकती मैं कभी भूल नहीं सकता हूँ चात्यों लौंगे वाला पोस्ट का भी अपना एक गरो मही द्यास है सन 71 के यूद्ध में लौंगे वाला में हमारे वीजवीर जाबाजों ने मिरना एक विजय प्राप्त की थी तब पाकिस्तान से युद्ध के दौरान पूरब और पस्चिम के हजारों किलोमेटर लंबे बॉर्डर पर भारत की फोज ने अपने प्राक्रम से दुश्मन को धूल चटा दी थी उस युद्ध में पाकिस्तान के हजारों सैनिकों ने भारत के जाबाजों के सामने सरेंडर कर दिया था सन इकोतेर की ये जंग भारत के मित्र और हमारे पडोसी देश बंगला देश के निर्माण में भी सहायक बनेगे इस वर्ष इस युद्ध में विजय के भी पचांस वर्ष हो रहे हैं भारत के हम लोग 1971 की जंग में देश को जिताने वाले भारत के बीर बेटे बेटियों के साथ उनके सोरिय आज पुरा देश उन्हें सेल्यूट करता है इस युद्ध में देश के लिए जो सहीद हुए आज मैं उन्हें अपनी सद्धान लिए अर्पित करता हुए साथियों आप सभी जब दिल्ली आये हैं तो नेशनल वार मेमोरियल जाना बहुत स्वाभाविक है राष्ट रक्षा के लिए जीवन अप्वित करने वालों को सम्मान देना हम सभी का दाईत्व है बलकि इस गणतंत्र दीवस को तो हमारा जो गैलेंट्री एवर्ट पोर्टल है www.galantryavert.govgov.in उसको भी नए रंग रूप में रिलाउंच किया गया है इसमें परम वीर और महवीर चक्र जैसे सम्मान पाने वाले हमारे वीर सहीनिकों के जीवन से जुड़ी जानकारिया तो है आप इस पोर्टल पर जाकर इनकी विरता को नमन कर सकते हैं और मेरा NCC के वर्तमान और पुर्व सभी करनेट से आग रहा है कि आपको इस पोर्टल पर जाना चाहिए जुड़ना चाहिए और लगातार उसके साथ एंगेज रहना चाहिए साथियों मुझे ये भी बताया गया है कि जो NCC Digital Platform बनाया गया है उसमें अभी तक 20,000 से जादा केड़ेट जुड़ चुके है इन केड़ेट ने अपने अनुभव अपने आईडियाज शेर करना शुरू भी कर दिया है मुझे विश्वास है कि आप सभी इसी प्रेटफर्म का जादा से जादा उप्योग करेंगे साथियों राष्ट भक्ति और राष्ट सेवा के जिन मुल्यों को लेकर आप चले हैं उनके लिए ये साल बहुत महत्वपूर्ण है इस वर्ष भारत अपनी आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाला है ये वर्ष नेताजी सुभात अंद्र बोश की 125 वी जन्म जैन्ती का भी है जीमन में प्रेणा के इतने बड़े अवसर एक साथ आएं ऐसा कम ही होता है नेताजी सुभात जिनोंने अपने पराक्रम से दुनिया की सबसे मजबुत सत्ता को हिला कर रख दिया था आप नेताजी के बारे में जितना पढ़ेंगे उतना ही आपको लगेगा कि कोई भी चुनावती इतनी बड़ी नहीं होती कि आपके होसले को डिगा सके देश की आजाजी के लिए अपना सब कुछ ने उचावर कर देने वाले ऐसा अनेक भीर आपको अपने सपनों का भारत बनाते हुए देखना चाहते हैं और आपके जीवन के अगले 25-26 साल बहुत महत्वपूर्ण है ये 25-26 साल भारत के लिए भी उतने ही एहम है वर्थ 2047 में 2047 में जब देश अपनी स्वतंत्रता के सो वर्थ पुरे करेगा तब आपके आज के प्रयास भारत की इस आत्रा को मजबूती देंगे यानि ये वर्ष एक कडेट के रुप में और नागरी के रुप में नए संकल्प लेने का वर्ष है बेश के लिए संकल्प लेने का वर्ष है देश के लिए नए सपने लेकर के चल पढ़ने का वर्ष है बीते साल बड़े बड़े संकटों का जीस सामुहिक सक्ती से एक राश्ट एक मन से हमने सामना किया उसी भावना को हमें और ससक्त करना है हमें देश की अवर्थ ववस्ता पर इस महामारी के जो दुस्प्रभाव पड़े हैं उसको भी पूरी तरह नेश्ट नाबूत कर रहा है और आत्मंदिर भर भारत के संकल्प के हुवी हमें पूरा करके दिखाना है ताथ क्यों बीते साल भारत ने दिखाया है कि वाइरस हो या बॉर्डर की चुनावती भारत अपनी रक्षा के लिए पूरी मजबूती से हर कदम उठाने में सक्षम है वैक्सिन का सुरक्षा कबच हो या फिर भारत को चुनावती देने वालों के इरादों को आधुनिक मिसाइल से द्वस्त करना भारत हर मोर्चे पर समरता है आज हम वैक्सिन के मामले में भी आत्मनिरवर है और अपनी सेना के आधुनिक करन के लिए उतनी ही तेजी के से प्रयास कर रहे हैं भारत की सभी सेनाएं सर्वस्त हो इसके लिए हर कदम उठाए जा रहा है आज भारत के पास दुनिया की बहतरीन वार मशिन्स हैं आपने आज मिडिया में भी देखा होगा कल ही भारत में फ्रांस से तीन और रफाइल फाइटर प्लेन आये हैं भारत के इन फाइटर प्लेन्स ही मिड एर ही रिफ्यूलिंग हुई है और ये रिफ्यूलिंग भारत के मित्र उनाइटेड अरव अमिरात ने की है और इसमें ग्रीस और सौधी अरव ने सयोग किया है ये भारत के खाड़ी देशों के साथ मजबूत होते समंधों की एक तस्वीर भी है साथियों अपनी सेनाओं की जादातर जरुरतों को भारत में ही पुरा किया जा सके इसके लिए भी सरकार द्वारा बड़े फैसले लिए गए है सो से जादा सुरक्षा से जुड़े सामानों की विदेशों से खरीद को बंद कर उनको भारत में ही तयार किया जा रहा है अब भारत का अपना तेजर फाइटर हमारा तेजस फाइटर प्लेन समंदर से लेकर आस्पान तक अपना तेज ठला रहा है हाल में वायू से ना के लिए 80 से जादा तेजस का ओर्डर भी दिया गया है इतना ही नहीं आर्टिफिशल इंट्रिजन्स आधारित वार्फेर में भी भारत किसे से पीछे ना रहे इसके लिए हर जरूरी आर एंडी पर फोकस किया जा रहा है वो दिन दूर नहीं जब भारत डिफेंस इक्विप्मेंट के बड़े मार्केट के बजाए एक बड़े प्रोडूशर के रूप में जाना जाएगा साथियों आत्म निर्वर्ता के अनेक लक्षों को आज आप साकार होते हुए देख रहे हैं तो आपके भीतर गर्व का एसास होना बहुत स्वाभाविक है आप भी जब अपने में अपने दोस्तों के बीच में लोकल के प्रती उत्सा अनुभव कर रहे हैं मैं देख रहा हूँ कि ब्रांट्स को लेकर भारत के युवाओं की प्रेफरेंस में भी एक बड़ा बडलाव आया है अब आप खादी को ही लीजिए खादी को किसी जमाने में नेताओं के लिवास के रूप में ही अपने हाल पर छोड़ दिया गया था आज वही खादी युवाओं की पसंदिदा ब्रांड बन चुका है खादी के कुर्ते हो खादी का जकेट हो खादी का दूसरा सामान हो वह आज युवाओं के लिए फैशन का सिम्बल बन चुका है इसी तरह आज टेक्टाइल हो या इलेक्ट्रोनिक्स फैशन हो या पैशन तो हार हो या शादी लोकल के लिए हर भारतिया वोकल बनता जा रहा है कुरोना के मुश्किल समय में भी भारत में रिकॉर्ड संक्या में स्टार्ट अप्स बने और रिकॉर्ड युनिकॉर्ण देश के युवाओं ने तयार किया साथ्यों 21 सदी में आत्म निर्वर भारत के लिए आत्म विस्वासी युवा ये इसकी पहली शर्त है बहुत करता है स्कील और उची उचीत अवसरों से आता है आज सरकार देश के युवाओं के लिए जरूरी इनी पहलूओं पर काम कर रही हैं और इसके लिए सिस्टम में हमें हर जरूरी रिफॉंस भी किये जा रहे हैं हजारों अटल टिंकरिंग लैब से लेकर के बड़े आधुन स्कील इंडिया मिशन से लेकर मुद्रा जैसी योजनाओं तक सरकार हर दिशा में प्रयास कर रही है आज फिटनेस और स्पोर्स को भारत में अबुत्पुर्व प्रात्विक्ता दी जा रही है फिट इंडिया भियान और खेलो इंडिया भियान देश के गाउं गाउं में बहतर फिटनेस और बहतर टैलेंट को प्रोचाइट कर रहा है फिट इंडिया भियान और योग को प्रोचान देने के लिए तो एंसी सी में भी विशेश कारकम चलते हैं नई नेशनल एजुकेशन पॉलिशी के माध्यम से भारत के एजुकेशन सिस्ट्रिक को भी प्री नर अश्यक्त दबाव से मुक्त करके उसकी अपनी इच्छा अपनी रूची के हिसाब से आगे बढ़ने के लिए माहोल बनाया जा रहा है खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक हर्स्तर पर यूवा टैलेंट के लिए यूवा उद्यम्यों के लिए अवसर दिये जा रहे हैं आप पिन अवसरों का जितना लाप उठाएंगे उतना ही देश आगे बढ़ेगा हमें वयम राष्ट्र जाग्रयाम इस वैदिक आहमान को 21 सदी की युवा उर्द्या का उद्गोश्ट बढाना है हमें इदम राष्ट्रा है इदम नममा यानि यह जीमन राष्ट को समर्पित है इस भावना को आत्म साथ कर रहा है हमें राष्ट हिताय राष्ट सुखायच का संकल्प लेकर प्रतेग देश्वाशी के लिए काम कर रहा है आत्म बत्सर्वभूतेशू और सर्वभूत हितेरता यानि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वात के मंत्र के साथ हमें आगे बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा के एक बार फिर आप सभी को गन तंत्र दिवेश परेड का हिस्सा बनने के लिए बहुत बहुत भनाई और भविश के लिए भी अनेक-अनेक मंगल कामना आए बहुत-बहुत भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवाद. भारत में में, भारत में बहुत बहुत ब conception. झाल झाल